Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग Google Sheets को कनेक्ट कर सकते हैं Google Data Studio से और जो हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी उसको किस तरीके से हम अलग-अलग तरीकों से विजुअलाइज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं और स्टार्ट करते हैं हम लोग Google Sheets को कनेक्ट करने से। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास एक डमी डेटा है, इसी को हम लोग यूज करेंगे। यहाँ पर मैंने हेडर्स वगैरह भी डिफाइन कर रखे हैं। तो ये बहुत ही एक बेसिक सी डेटा है। यहाँ पर सीरियल नंबर है, उसके बाद नेम ऑफ द स्टूडेंट्स है, ये काइंड ऑफ एक आ, हम कहें कि स्टूडेंट्स के मार्क्स और रोल नंबर की डेटा है। तो बहुत ही बेसिक सी डेटा है, मुझे केवल आपको एक्सप्लेन करना है कि Google Sheets को किस तरीके से हम Google Data Studio से कनेक्ट करते हैं और उसके बाद वहाँ पर किस तरीके से हमें डायमेंशंस और फील्ड्स दिखाई देती हैं और क्या बेसिक्स हैं। सो गाइज यहाँ पर हम लोग वापस आ जाते हैं Google Data Studio के ऊपर और गाइज मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ ब्लैंक रिपोर्ट के ऊपर। फाइन गाइज, हम लोग जैसे ही ब्लैंक रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कि आप कौन सा गूगल कनेक्टर को यूज़ करना चाह रहे हैं। तो हम लोग सिंपली Google Sheets को सेलेक्ट कर लेंगे। तो बेसिकली या ये जो आईडी है जिससे मैं अभी गूगल डैशबोर्ड्स के ऊपर काम कर रहा हूँ, Google Data Studio के डैशबोर्ड्स के ऊपर, सेम आईडी पे ही हमारी ये गूगल शीट भी है, इसलिए ये ऑटोमेटिकली सिंक हो गया। और यहाँ पर आप देख सकते हो जितनी भी मेरी शीट्स हैं वो सारी यहाँ पर दिख रही हैं। तो गाइस मुझे ये वाली शीट देखनी है यहाँ पर यूट्यूब वाली, तो मैं एक बार के लिए यूट्यूब हिंदी चैनल ये वाली शीट ले लूँगा। सो गाइज यहाँ पर हम लोगों ने स्प्रेडशीट तो अपनी देख ली, ठीक है, जो हमारी गूगल की स्प्रेडशीट है, बट उसके अंदर भी हमारे पास वर्कशीट्स होती हैं। तो गाइज यहाँ पर आप देखेंगे कि अलग-अलग वर्कशीट्स हैं, जैसे वन टू थ्री फोर फाइव। तो हम फिफ्थ वाली वर्कशीट की बात कर रहे हैं जिसका नाम है डमी डेटा। तो मैं डमी डेटा को यूज करूंगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आप देख सकते हैं use first row as headers, तो मुझे इसको एज हेडर जो है वो यूज करना है। तो आप ध्यान रखें कि जब कभी भी आप गूगल शीट के ऊपर काम करें आप प्रॉपरली हेडर्स वगैरह डिफाइन करके रखें, वरना आपको ही बाद में प्रॉब्लम होगी, ठीक है। Include hidden and filter cells, ये भी मुझे इंक्लूड करना है। और यहाँ पर हमारे पास एक और ऑप्शन होता है जिसके थ्रू हम रेंज वाइज जो है डेटा को इंपोर्ट कर सकते हैं यहाँ Google Data Studio के अंदर। अब रेंज वाइज की मैं बात करूं अगर, तो गाइज अगर मुझे इतनी ही डेटा को इंपोर्ट करना है, जैसे मुझे केवल इतनी डेटा को इंपोर्ट करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर यूज करूंगा ए वन, ठीक है, ए वन से लेकर जी और ये कितना है थर्टीन, ठीक है। तो मैं कुछ इस टाइप से यूज करूंगा guys, A one is to G thirteen, ठीक है। अगर मुझे केवल इतनी डेटा के ऊपर काम करना है तो ये एक्चुअली रिक्वायरमेंट्स के ऊपर होता है कि आपको कितनी डेटा के ऊपर काम करना है, कितनी डेटा को विजुअलाइज करना है, कितनी डेटा को Google Data Studio के अंदर ले जाना है, उसके ऊपर है। तो बहुत ही बेसिक सा ही है, राइट। मैं एक बार के लिए इसको रिमूव कर देता हूं क्योंकि हमें पूरी ही डेटा यहाँ पर चाहिए, ठीक है। और उसके बाद गाइज मैं कर देता हूँ इसको ऐड, तो बेसिकली हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं। अब आप देखोगे तो ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी डेटा है, वो बेसिकली हमारी Google Data Studio के अंदर आ चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर काउंट है, ठीक है, नेम ऑफ द स्टूडेंट और उसका काउंट है।
एंड लेट्स से यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो उमर, यहाँ पर दो बार मैंने नाम यूज़ किया है उमर। तो यहाँ पर जो हमारे पास डायमेंशन है वो नेम ऑफ द स्टूडेंट है, नेम ऑफ द स्टूडेंट हमारी डायमेंशन है और मैट्रिक यहाँ पर रिकॉर्ड काउंट है। तो ये जो सारी आपकी इंफॉर्मेशन थी यहाँ पर आप देख रहे हो roll number, English, Hindi, maths, geography, ये सारे आप देखो यहाँ पर अवेलेबल फील्ड्स हमें दिखाई दे रही हैं। तो जो नेम ऑफ द स्टूडेंट है उसको हम लोगों ने यहाँ पर बेसिकली डायमेंशन ले लिया और जो यहाँ पर हमारे पास मार्क्स हैं उनको हम लोग यहाँ पर मैट्रिक ले सकते हैं। फाइन, तो गाइज मैं इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ एक एक करके। जैसे मैं इंग्लिश यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहूँ तो इंग्लिश सेलेक्ट कर सकता हूँ, हिंदी करना चाहूँ तो मैं हिंदी सेलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। एंड ये जो काउंट था उसको मैंने रिमूव कर दिया एक टाइम के लिए, ठीक है। उसके बाद ज्योग्राफी मैं यहाँ शो कर सकता हूँ, हिंदी मैं शो करना चाहूँ तो हिंदी भी मैं यहाँ पर शो कर सकता हूँ, रोल नंबर्स अगर मैं शो करना चाहूँ तो रोल नंबर्स भी मैं यहाँ पर शो कर सकता हूँ। फाइन गाइज, तो आप देख सकते हो यहाँ पर आप किस तरीके से जो आपकी Google Sheets हैं उनको बेसिकली आप कनेक्ट कर सकते हो अपने Google Data Studio के साथ और वहाँ की डेटा जो है वो आप यहाँ पर शो करा सकते हो। सो गाइस, बड़े सारे केसेस में हम लोग बहुत सारे जो डेटा है वो Google शीट के ऊपर रखते हैं और अगर हमें ज़रूरत है कि उस डेटा को लेकर आना है Google Data Studio के अंदर तो इस टाइप से हम उसको कनेक्ट करके यहाँ पर ला सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर जो आप देख रहे हो अवेलेबल फील्ड्स, वो सारी फील्ड्स हमारी यहाँ पर हमें दिख रही हैं, ठीक है। एंड उसमें से ही हमें डायमेंशंस को यूज़ करना है, उन्हीं में से हमें मैट्रिसेस को भी यूज़ करना है। सो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.